नमस्कार स्वागत आपका सीनी उस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रिवास्तव महराश्ट विधानसभा चुनाव में अब कुछी दिन बचे हैं 288 सीटों पर 20 नवंबर को वोटिंग है ऐसे में एंवी और महायूती में सीट श्वेरिंग के बाद अब चुनावी वादे भी जारी होने लगे हैं जी हाँ चुनाव से पहले राजनीतिक पाठियां वादों और गारंटियों की बढ़सात कर रही हैं बीजेपी के अगवाई वाले गडबंदन महायूती और विपक्षी दल महाविकास घाडी ने वोटों के लिए अपनी अपनी गारंटी जारी कर दी है इतना ही नहीं एंसीपी और उद्दव सेना जसी पाठियों ने अलग से अपने अपने गोशना पत्र भी जारी किये हैं एंसीपी ने तो हर सीट के लिए चुनावी गोशना की हैं महलाओं की सानों और युवाओं का भला करने का सभी ने संकल्प लिया है महाराश्ट्र में महायूती ने जहां अपनी दस गारंटी के साथ वोटों को रिज़ाने की कोशिश की है तो वहीं महाविकार सघाडी ने अपने जॉइंट मैनिफेस्टों में पांच बादो वाली पंच सूतरी पत्र के साथ सत्ता में वापसी की जोर आजमाईश की है इनमें महिलाओं को प्रती महा विफियर सहायता, किसानों का लोनमाफ, बेरोजगारों को आर्थिक सहायता, परिवारों के लिए स्वास्ते बीमा आदी शामिल है दरिसल महाविकास घाडी में शामिल दलू, कॉंग्रेस, शिफ्सेना, एन्सीपी, आदी के नेताओं ने महाराश्ट रस्वाविमान सभा का आयूजन किया इसमें गडबंदन में शामिल सभी दलू के बड़े नेता शामिल हुए राहुल गांदी ने मंच उसे खुल कर बीजपी और शिंदे सरकार पर निशानस साधा एन्विये के नेताओं ने जोरान चुनाव के लिए अपना संकल्प पत्र जारी किया जिसमें एन्विये की पांच गारंटी महालक्ष्मी योजना के तहट महलाओं को 3,000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे साथ ही महलाओं और लड़कियों के लिए मुफ्त बस यात्रा भी होगी किसानों को 3,000,000 रुपे तक का रिंड माक किया जाएगा साथ ही समय पर रिंड चुकाने पर 50,000 रुपे की प्रोसाहन राशी दी जाएगी जाती आधारिज जनगड़ना कराई जाएगी जिसमें 50 प्रतिशत आरक्षन सीमा को हटाने का प्रयास किया जाएगा 25,000,000 रुपे तक का स्वास्त भीमा और वुफ्त दवाईउं की गारंटी दी गई थै और बेरोजगार युबाओं को 4,000 रुपे प्रति माहा तक की वित्तिय सहायता का वादा किया गया है अब बात करते हैं महायूती की 10 गारंटी की इंदे सरकार ने लाडली बहन योजना की रकम 1500 से बढ़ा कर 21,000 रुपे करने का वादा किया साथी महला सुरक्षा के लिए पुलिस बल में 25,000 महलाओं की तैनाती का वादा हुआ किसानों को रिंड माफी की गारंटी दी गई किसान सम्मान योजना के तहट हर साल 12,000 की जगा 15,000 करने की गारंटी दी गई MSP पर 20 प्रतिशक सबसीडी का वादा किया है रधा वस्ता पेंशन धारियों को हर महीने 1500 से बढ़ा कर 21,000 रुपे करने का वादा किया है आवश्यक वस्तों की कीमतों को स्थर रखने का वादा किया गया है 25,000,000 रोजगार और 10,000,000 चात्रों को प्रशीक्षन 10,000 हर महीने शिक्षा भद्ता देने का वादा किया गया है आंगनबाडी और आश्रावरकर को 15,000 रुपे वेतन और बीमा सुरक्षा का वादा किया गया है ग्रामेंड भागों में 45,000 कनेक्टिंग सडकों को जोडने का वादा किया है बिजली बिल में 30 प्रतिशत कटौती का वादा है सरकार बनने के बाद इस विजन महराष्ट दोजार उन्टिस को 100 दिन के भीतर पूरा करने का वादा किया गया है इस बीच उद्धर ठाकरे भी अपने पांच मुख्य चुनावी वादे लेकर चुनावी दंगल में कूद पड़े सभी बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा, बेटा बेटी सभी को समान रूप से शिक्षा का अधिकार महला पुलिस भरती बढ़ाने का वादा, वरिष्ट पदों पर महला अधिकारियों की भरती का वादा किसानों को मूल्य ग्यारेंटी, आवशक वस्तू की कीमत इस्थर रखने का संकल, मुंबई में उद्योग के साथ धारावी निवासियों को घर देने का वादा किया महाराश्ट के भूमी पुत्रों को धारावी और मुंबई के इलाकों में सस्ते मकान मुहया कराएंगे दो गडबंदनों के बीश देखने को मिलेगा, सत्ता रूट महायूती और महाविकार सगाडी आमने सामने होंगे इस बार के विधानसभा चुनाव में विपक्षवी गडबंदन M.V.M. महाराश्ट में लोगसभा चुनाव के अपने प्रदर्शन को दोहराना चाही हलाकी चुनाव में मचदाताओं को लुभाने के लिए बादे तो पहले सिखे जाते हैं लेकिन अब तो सरकारी खजाना लुटाने का चलन चल पड़ा है लेकिन सवाल है पैसे कहां से आएंगे रेवडी बाटने की ये राजनी थी देश को कहां ने जाएगी और क्या वाकई जीतने के बाद पार्तियां अपना वादा पूरा करेंगी फिलाल के लिए इस खास रुपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए सी न्यूस भारत